गुड इवनिंग बच्चों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है कि आप लोग अच्छे होंगे। बहुत से बच्चे हमारे साथ अभी जुड़ रहे हैं, कुछ बच्चे अभी नहीं जुड़े हैं। सभी जल्दी से जुड़ जाओ, आपकी क्लास शुरू होती है। जो बच्चे अभी अभी जुड़ गए हैं तुरंत मैं उनका नाम बोल देता हूं, क्योंकि नाम के लिए बहुत परेशान रहते हैं। तो सूरज गौतम जी जुड़ चुके हैं, आदर्श पाल जी भी जुड़ चुके हैं और सुमन कुमार राणा भी जुड़ चुके हैं, सूरज स्टडी एसपी ये भी जुड़े हैं, इनका भी कमेंट आ रहा है, आलोक, अर्चना देवी और प्रदीप टी चांदनी, ठीक है। तो और भी बच्चे अभी जुड़े हैं, जो बच्चे रोज जुड़ते हैं उनका नाम हम बोलते हैं। बच्चों आज पढ़ेंगे आप क्वेश्चन नंबर 11। एक्सरसाइज आपका चल रहा है कौन सा? एक्सरसाइज चल रहा है बाबू आपका आ, ये 12.2 tenth NCERT math. Okay, question कुछ ऐसा है जो आप स्क्रीन पे देख रहे हो, ये कार का वाइपर है। वाइपर जानते हो जो ग्लास पे लगा रहता है कार में, फोर व्हीलर गाड़ियों में आगे शीशा साफ करने के लिए जब बारिश होती है, है ना? ये आप लोगों ने देखा होगा, इसलिए मैं दिखा देता हूँ। क्वेश्चन में कुछ ऐसा है, कह रहा किसी कार के दो वाइपर हैं, परस्पर कभी आच्छादित नहीं होते हैं। आच्छादित नहीं होने का मतलब जब वो चलते हैं तो एक दूसरे से कभी टकराते नहीं हैं, ना कभी एक दूसरे के ऊपर चढ़ते हैं, ठीक है। प्रत्येक वाइपर की पट्टी की लंबाई 25 सेंटीमीटर है। पट्टी की लंबाई का मतलब ये है बाबू भैया कि जो वाइपर का नीचे का भाग है, पट्टी की लंबाई समझ रहे हो, जो खींच रहा है ये ऐसे ऐसे वाला, हम्म, जहां जहां से ये चल रहा है वो कितना है, 25 है। आगे क्या बोल रहा है, पट्टी की लंबाई 25 है और 115 अंश के कोण तक घूम कर सफाई कर सकता है। यानी जो ऐसे ऐसे चलता है वाइपर में नीचे से ना, वो क्या है 115 तक घूम सकता है ऐसे, ठीक है। पट्टियों के प्रत्येक बुहार के साथ जितना क्षेत्रफल साफ हो जाता है वो ज्ञात कीजिए। बुहार का मतलब होता है स्वीप, आपने देखा होगा, सुना होगा इंग्लिश में वर्ड स्वीप वर्ड, लेकिन बुहार नहीं जानोगे ना। बुहार स्वीप मतलब जैसे मैंने ऐसे किया ना, स्वीप किया, अब इसे हिंदी में बुहार बोलेंगे, ऐसे स्वीप किया, ठीक है। चलो देखो, तो मैं इसका फिगर पहले आपको यहाँ पे बना के दिखा देता हूँ, जिससे आपको कुछ चीजें और क्लियर हो जाएं। देखो अब आगे समझो, थोड़ा सा समझो क्या बात हो रही है उसको समझो। जो ये एंगल बन रहा है 115 का बन रहा है, मैंने दो वाइपर बना दिए जैसे आपको स्क्रीन पर दिखाया था कुछ वैसे ही। बाबू इनकी जो लंबाई है 25 है, याद रखना, ठीक है। कितना 25 है, ये भी कितना 25, 25 सेंटीमीटर, ठीक है, क्लियर। अब एक चीज ये समझो कि ये वाइपर है, ये घूम रहा है, कितना घूमता है वाइपर गाड़ी में लगा है, आपने देखा होगा ऐसे ऐसे घूमता है, ऐसे ऐसे, हम्म, घूमता है ना। तो वो ऐसे ऐसे इतना ही दूर तक ऐसे चलता है ना, ऐसा तो नहीं पूरा घूम जाता है। लेकिन एक मिनट के लिए मानो अगर ये वाइपर पूरा पूरा ऐसे घूमे तब तब तो एक वृत्ताकार क्षेत्रफल लेगा ना, ये लेगा ना। तो अगर बाबू भैया ये इतना ही घूम रहा है ऐसे ऐसे इतना ही, तो अगर ये पूरा घूम जाता है ऐसे तो कितना करता, 360 अंश के कोण पे पूरा पूरा घूम जाता ना, कंप्लीट, हम्म, ऐसे घूम जाता ना पूरा पूरा। इसका मतलब एक वृत्त का एक सेक्टर बन रहा है, ये बन रहा है कि नहीं? सोचो, जो बच्चे इंट्रोडक्शन पार्ट पढ़े हैं, एक वृत्त का एक सेक्टर बन रहा है, एक चाप बन रहा है ना, एक भाग बन रहा है ना वृत्त का। तो हम क्या करें, इसे वृत्त का एक सेक्टर मानकर अगर हम इसे हल करेंगे तो हमारे लिए आसानी हो जाएगी। ठीक है, समझ रहे हो कि नहीं आप? ये चीज समझने वाली थी, अगर इसे आप समझ गए तो आप इसे कर ले जाओगे। इसीलिए कहते हैं बाबू कि इंट्रोडक्शन पार्ट जरूर देखो। अगर आपने इंट्रोडक्शन पार्ट नहीं देखा तो आप डिस्क्रिप्शन चेक करिए, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको उसकी लिंक मिल जाएगी, नहीं तो Playlist में सबसे ऊपर दिया होगा, आप जाके देख लीजिए। ठीक है, चलिए, तो अगर ये एक सेक्टर बन जाएगा तो क्या होगा, लिखिए area cleaned in each sweep, Hindi में भी अभी लिखवा दूंगा, area cleaned in each sweep, Hindi में लिख लीजिए, लिखिए हिंदी में लिखिए, पट्टियों की प्रत्येक बुहार के साथ साफ होने वाला क्षेत्रफल बराबर, पट्टियों की प्रत्येक बुहार के साथ, ये बुहार, ठीक है, बुहार के साथ साफ होने वाला क्षेत्रफल बराबर, पट्टियों की प्रत्येक बुहार के साथ साफ होने वाला क्षेत्रफल बराबर। इसलिए मैं हिंदी में नहीं लिखवा रहा हूं क्योंकि हिंदी बड़ा अजीब टाइप का है, लेकिन आप लोग लिख लीजिए, ठीक है, क्योंकि ऐसा वर्ड इसमें दिया है। तो ये हो गया, कितना क्षेत्रफल साफ होगा बाबू, लिखो, सेक्टर वाला आपका फार्मूला लग जाएगा। क्योंकि यहाँ पर दो वाइपर की बात हो रही, इसलिए आप जो सूत्र लगाओगे उसे दो से गुणा करोगे, टू इंटू सेक्टर का एरिया, ठीक है, area of sector, area of sector, मैं इसे हिंदी में भी बता दे रहा हूं, टू इंटू वृत्तखंड का क्षेत्रफल, ऐसे लिख लो हिंदी वाले, ठीक है, दो गुणे वृत्तखंड का क्षेत्रफल, यानी जो वृत्त का एक खंड बन रहा पार्ट उसका एरिया दो से गुणा कर देंगे, आंसर आ जाएगा। इसे थोड़ा इधर खिसका लेंगे और चलो लगा दो फार्मूला फटाफट। क्या लगाओगे, टू पाई आर, नहीं, थीटा अपान तीन सौ साठ ना, इंटू वृत्त का क्षेत्रफल का सूत्र। तो चलो लगा दो, जो बच्चे इंट्रोडक्शन पार्ट देखें उनको लिए बहुत आसान होगा। थीटा अपान थ्री सिक्सटी इंटू वृत्त के क्षेत्रफल का फार्मूला मान रख दीजिए, दो गुणे थीटा का मान छत्तीस, छत्तीस का है, थीटा का मान तो एक सौ पंद्रह दिया है ना, एक सौ पंद्रह तीन सौ साठ गुणा पाई आर स्क्वायर, तो ये कितना हो जाएगा, पाई का मान बाईस बटा सात इंटू आर, आर का मतलब रेडियस, रेडियस कितना दिया है, पच्चीस दिया ना बाबू, ये पच्चीस दिया ना, इंटू पच्चीस। हल कर लीजिए, कितना हो जाएगा ये, कैसे करोगे देखो एक बार करके। आ, दो से इसको काट सकते हैं हम, हम्म, दो से काट दो एक सौ अस्सी आएगा। अब देखो ये बाईस बचा है, ये ग्यारह बचा है, जो भी बचा है फिलहाल इसे पाँच से काट सकते हैं, तो पाँच तिहाई पंद्रह, पाँच छंग तीस, यानी ये छत्तीस आ जाएगा और ये पाँच आ जाएगा। अब देखो इसे हम दो से काट सकते हैं, तो दो से काटोगे अठारह आएगा, इसे दो से काटोगे ग्यारह आएगा। देखो बाबू ग्यारह का पाँच में और ये सब का गुणा करो, एक सौ पंद्रह भी है ना, यानी आपका काफी लंबा जा रहा है, अठारह सत्ता एक सौ छब्बीस। फाइनल में मैं नीचे आपको दिखाना चाहूंगा एक बार। देखो बच्चा one one five into eleven into five into twenty five, इनका पूरा का गुणा हुआ है किसमें, वन ट्वेंटी सिक्स में, ठीक है। करके देख लो सबका, ये लाखों में आएगा। मैं क्वेश्चन हटा के आपको दिखाता हूँ, गुणा करना आपको आता है बहुत अच्छे से। एक लाख अट्ठावन हजार एक सौ पच्चीस के समथिंग आएगा, एक लाख अट्ठावन हजार एक सौ पच्चीस बटे एक सौ छब्बीस। चूंकि ये आपका क्या करना था, एरिया निकालना था, इसे हम भाग करेंगे दशमलव में आ जाएगा, दशमलव में एरिया नहीं लिखते हैं, सही बटा में या फ्रैक्शन के रूप में लिखते हैं। ज्यादा हल नहीं करना इसको, फालतू परेशान होने का, इसको ऐसे लिख दीजिए सेंटीमीटर का स्क्वायर, ये हो गया आंसर, ठीक है। इस तरह से आपका क्वेश्चन नंबर इलेवन खत्म होता है। इस एक्सरसाइज में बाबू टोटल अभी आपके फोर्टीन क्वेश्चन है, तो तीन क्वेश्चन और हैं, उन्हें भी हम जल्दी ही करवा देंगे। अगर आपके मन में कोई डाउट है आप कमेंट करके बताइए, आपका समाधान किया जाएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में। बहुत बहुत थैंक यू। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे पढ़ सकें। जय हिंद।